अगर आपको English नहीं आती हो और आप सीखना चाहते हो या फिर आपको English आती तो है लेकिन बोलते हो और लिखते समय थोड़ा जिजखते हो कि कहीं कोई गल्वर्टों में यूज नहीं कर रहा या फिर आप किसी job interview के लिए अगर prepare कर रहे हो और आप चाहते हो आपकी English fluent हो जाए जिससे आपका जो job interview है वो easily crack हो जाएगा then this video is for you so hey what's up people मेरा नाम है अबिनव और आप देख रहे हैं true techie and this video is all about utter app जो की English learning app होने के साथ साथ आपका एक perfect guide बन सकता है आपको English सिखाने में और utter app दूसरे English learning app से बिलकुल different है क्योंकि यहाँ पे कोई fix pattern नहीं है यहाँ पे जिस तरीके की आपको English आती है यह बिलकुल नहीं आती उसी तरीके से आपको English learning सिखाता है और आप बहुत मजे मजे में easily सीख भी जाते हो और जो job interview वाले हो उनके लिए तो बहुत जादा गजब के features है जो आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेंगे तो विडियो को सिर्फ पांच मिनिट दीजेगा पांच मिनिट बाद आप खुद कहोगे कि यह एप English सीखने में बहुत जादा beneficial है और English सीखना बहुत जादा easy है बना देगा तो first of all app का link मैंने description box में दिया है वहाँ पे जाके आपने click करके इसको download कर लेना है download करने के बाद आप इसको open करोगे open करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का screen आएगा जहाँ पे get started पे आपने tap करना है को एक चीज़ का जरूर धियान रखना है कि अगर आपको English नहीं आती है अपनी regional language ही आती है तो उसी में English को सीखें suppose करो कि मुझे English नहीं आती मुझे सिर्फ Hindi आती है और मुझे English सीखनी है तो मैं यहाँ पे क्या select करूँगा learn English in Hindi और इसको select करने के बाद यहाँ पे next कर दूँगा और next करने के बाद जो मेरे courses है वो load हो जाएंगे तो यहाँ पे जो main screen है सबसे पहला option आप देख पा रहे होंगे कि start your first topic यहाँ पे जैसे ही आप tap करोगे तो यहाँ पे जो utter का boat है यानि कि chat boat है यह आपको English शिखाने में आपकी help करेगा तो इससे पूछ रहा है मेरे से कि hi how are you तो इसके बाद इसने आपको खुद दो option दिय है या लिखा है इसका मतलब यह है कि आप उस time कैसा feel कर रहे हो अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि at this time bold है तो आप यहाँ पे tap जैसे time पे करोगे तो यह बताएगा कि meaning of time या फिर translate करना है sentence को या फिर speak तो speak पे जैसे आप करोगे तो यह आपको पूरा का पूरा ज जोब तो beginner से start करते है beginner का मतलब यह है कि English आपको बिलकुल नहीं आती या फिर थोड़ी बहुत आती है आप बिलकुल basics जो है वो clear करना चाहते हो तो वो आपको beginner में मिलेगा जैसे see all पे जाओगे आप तो यहाँ पे सारी की सारी चीज़े आपके सामने आ जाएगी जैसे tenses basic preposition, pronunciation, telling time यह सब चीज़े जो basics बिलकुल चीज़े होती है वो आप यहाँ से सीख सकते हो उसके बाद जो next option है वो है intermediate यानि कि आपको ठीक ठाक आती है आप अपने basics से थोड़ा उपर जाना चाहते हो जैसे यहाँ पे see all पे आप tap करोगे intermediate में तो intermediate वाली चीज़े आ जैसे greetings आप किस तरीके से greet करोगे लोगों को hello high यह सब चीज़े फिर दोस्तों से कैसे बात करते हैं या फिर making plan तो making plan में जाते हैं यहाँ पे क्या मिलेगा आपको how to invite someone watching a movie how to refuse an invitation मतलब सारी वो चीज़े कि आपको English आती है लेकिन अब आप थोड़ा intermediate यानि कि medium level पे जाना चाहते ह हो अब जब आपका intermediate level भी clear हो गया और आप चाहते हो कि advanced level पे यानि कि आप बहुत जादा fluent होना चाहते हो तो आप advanced level पे जाओगे कि आप colleagues से कैसे बात करोगे या फिर superior से HR से यह सब चीज़े email कैसे लिखते हैं articles कैसे लिखते हैं या फिर यहाँ पे जो modal verbs होती है उनको कैस यूज करना है तो यह सब चीज़े आपको advanced में मिल जाएगी तो आपका confidence वहाँ पे थोड़ा डामडोल हो जाता है और जोब आपके हाथ से निकल जाती है तो वह चीज़ यहाँ पे आप fix कर सकते हो see all में जाते है तो यहाँ पे आपको सारी की सारी चीज़े मिल जाएगी सबसे पहला interview skills फिर यहाँ पे resume या फिर cv किस तरीके से लिखते हैं फिर gd के लिए आप prepare यहाँ पे कर सकते हो अलग-अलग level पे तो part one two three इस तरीके से तो पूरा का पूरा overall English सीखने का package है job interview के हो तो interview skills आपकी अच्छी होनी चीए तो यहाँ पे select करके देखते हैं कि आपको क्या क्या चीज़े यहाँ पे मिल जाएंगी तो first of all introduction आपका जबरदस्त होना चीए यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि how to introduce yourself और your work experience किस तरीके से आपने एक्सप्रेस करना है अपने आपको फि vocabulary कि किस तरीके से आप अलग अलग तरीके से अपने आपको introduce कर पाओगे work experience कैसे बताना है या फिर जो आपकी application है उसको किस तरीके से आप वहाँ पे express करने वाले हो वो सब चीज़े आपको interview skill में मिल जाएगी अब यह सारे features सुनने के बाद में भी आप यह कहों कि यह features तो other app में भी मिल जाते हैं लेकिन जो feature अब मैं आपको बताने वाला हूँ वो other apps में आपको नहीं मिलेगा क्योंकि जो live expert का feature है वो आपको किसी app में नहीं मिलता आप यहां पर discuss कर सकते हो आप अपने topics को practice कर सकते हो या फिर आपके कोई doubt है वो यहां पर directly clear कर सकते हो तो हम live expert में यहां पर जो आपको option मिलना है corner पर bottom वाली side पर tap करोगे अंदर जाओगे तो यहां पर complete your topic और जैसे एंटर करोगे तो यहां पर आपका जो session है वो start हो जाता है तो यह था overall video regarding utter app जो कि एक English learning app होने के साथ साथ आपका एक perfect guide बन सकता है आपको English सिखाने में और अगर आपको English नहीं आती तो definitely आप इससे English सीखोगे और enjoy करोगे या फिर जोब के लिए प्रिपेर कर रहे हो तो definitely अपने भाई को याद रखोगे कि कुछ उसने ढंका ही बताया है तो app को download करने का link मैंने description box में दिया है जाके directly download कर सकते हो उसके बाद English सीखना start कर दो उसके बाद भी आपक शेर सब्सक्राइब जो मने करते हैं नाइक्स वीडियो में थैंक्स फूर वोचिंग